तो जिस महाशेय को भारत अतना से नरेंदर मोडी नवाज रहे हैं तो उनका रिकार्ड यह है कि जहां कहीं भी वो अपनी रतियात्रा लेकर गए 23 सप्टमबर से 5 नॉंबर 1990 में और जो जनरेशन जी जिसको कहते हैं उन नौजवानों के लिए बता रहा हूँ कि उस वक्त लाल किशन अद्वानी रतियात्रा लेकर निकले थे बाबरी मस्जिद को तोणने के लिए तो ये रतियात्रा गई 23 सप्टमबर से 5 नॉंबर 1990 तक अहमदाबाद से शुरू हुआ हरीदवार, बिजनर, आलनपूर, मुरादबाद, रामपूर, धनेरा, बडायों, अलीगर, मतुरा, आगरा, कानपूर, भरूच, लखनो, अलाबाद, सूरच, जानपूर, फैज़ाबाद, वदोड़रा, बाशी, वारणरसी, वायरू, रांची, पतना, मुंबई, गोद्र हैदराबाद, जैपूर, राहोड, विदर, कोलार, जोधपूर, बिंगलूरू, देवानगिरी, मीरट, रामानगरम, चन्नापटना, घाजियाबाद, तो उसमें जहां कहीं भी ये इनकी रत्यातरा गई, बिंगलूर, कोलार, चन्नापटना में, तीस लोगों की मौत हुई फसादात में, देवानगिरी में एक, रामानगरम में दो नौमबर को दो लोगों की मौत हुई, विदर में साथ लोगों की मौत हुई, अक्टोबर पाँच, हैदराबाद में उस वक्त बत्तरीन फसाद हुआ हिंदु मौत हुई, तीस लोगों की मौत हुई, फिर भरूच भारूच में गुजरात में एक शख्स की मौट ही दो नौमबर को सोमनात में से शुरू किये थे ये तो जहां जहां ये इनकी रतियात्रा गई मुजफ़न अगर में तीन लोगों की मौट हुई दिली में जड़पें हुई जैपूर में 47 लोगों की मौट हुई फसादात में अक्टोबर 27 1990 में अलिगर्ड में तीन बिजनोर में तो 58 लोगों की मौट हुई मीरट में साथ लोगों की तीन नौमबर को मौट हुई तो जहां कहीं भी लाल कृशन अड़वानी के रतियात्रा गई वहां पर इन तमाम मुखामात पर हिंदू मुसल्मान फसाद हुआ इनसानियत की मौट हुई और अफसोस की बात यह है के नरेंदर मौटी की हुएमत उनको इस मुलक का सबसे बड़ा सिविल एन अवार्ट भारत रतना से नवाद रहे किसे देश को क्या पैगाम दे रहे हैं कि हम देश में ऐसे लोगों को सबसे बड़ा सिविल एन अवार्ट दे कर हम क्या पैगाम दे रहे हम यह पैगाम दे रहे हैं कि हम एक जहिती खाहिम करेंगे हिंदू मौटी की हुएमत क्या पैगाम दे रही है और इससे बढ़कर लाल किशन अड़वानी जब पाकिस्तान गए थे तो महम्मद अली जिना की खबर पर जाकर उन्होंने जिना की तारीफ में कलमात लिखे थे और यही आरेसस बीजेपी विश्वा हिंदू परिशद बजरंग डल आए दिन भारत के घयूर मुसल्मानों को बोलते हैं पाकिस्तान चले जाओ पाकिस्तान चले जाओ अरे कम से कम तुम आवार्ट देने से पहले ये तो देख लेते हैं ठीक है इतने लोग मरे तुम भूल इतने लोगों की मौतें हुई बच्चे यतीम हुए हमारी बहने चाहिंदू हो मुसल्मान हो बेवा हो गई एई घर उजड़ गए जो शक्स पाकिस्तान जाकर मम्मद अली जिना जो इस मुल्क की पार्टिशन का जिम्मेदार है आप उसकी तारीफ में कलमात लिखता है नर इसे अदमी को आवार्ट दे रहे हैं जो जिना की तारीफ किया तो इससे आपका ये सो काल नैशनलिजम दिखता है हम जो आवार्ट दिया गया है हम समझते हैं कि ये हमारे आवार्ट की तोहीन है इससे पहले बहुत बड़े बड़े लोगों को ये आवार्ट दिया गया थ हुई ये अलग बात है कि कोट ने किसी को खाथी नहीं पाया ये भी एक बला मजाख है और उसके अपील नहीं की गई तो हम इसको ना मुनासिब समझते हैं गलत समझते हैं और हम समझते हैं कि भारत रतना के रुदबे में कमी आ रही है इस तरह के नरेंदर मोडी कोगूमत फैसले के जो कर रही है इसलिए हम ये इस बात को खते ही मानने नहीं मान सकते हैं कि ऐसे शख्स को आप आवार्ट दे रहे हैं जो भारत में हिंदो मुस्लिम फसादात हुए और उनकी मौजूदगी में बाबरी मस्जिद की शहादत हुई उन जो भोम मिनिस्टर थे दोजार दो का रायट हुआ तो हम इसको गलत फैसला मानते हैं